एक मार्च को प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी ने देशी कोरोना वैक्सीन कोवैक्सीन की पहली डोज ली तो ये उनका भारत के वज्ञानिकों पर भरोसा ही था 38 दिन अबाद 8 अपरेल को कोवैक्सीन की दूसरी डोज प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी को दी गई देश की सरकार की मुख्या से लेकर खासो आम को अब तक को वैक्सिन के 4 करोड 24 लाग से अधिक डोज लग चुके को वैक्सिन डोज लगने की आकड़े गिनाने का मकसद ये बताना है कि भारत की पहली देशी कोरोणा वैक्सिन पर डबलुएचो का भी भरोसा बढ़ रहा है एक इंटर्वीव में डोज वैक्सिन की प्रभावशीलता काफी अच्छी है डेल्टा वेरियंट पर प्रभावशीलता थोड़ी कम है लेकिन फिर भी ठीक है इसके सुरक्षा मानक डोज वैक्सिन की कसावटी के मताबिक है अच्छी कासी प्रोटेक्शन दे सकती है कोवैक्सिन को डबलू एचो की मंजूरी का इंतजार है तब इस जून को कोवैक्सिन निर्माताओं की डबलू एचो के अधिखारियों से मुलाकात हुई थी एस्टाजेनेका की कोविशील के साथ कोवैक्सिन को जब इमर्जनसी यूज की मंजूरी मिली थी तब इसके अंतीम चरण के ट्राइल चल ही रह थी ऐसे में कोवैक्सिन को लेकर हंगदामा हुआ था अलाकि सरकार की और से भरोसा दिलाने की कोशिश हुई थी कि भारत के ड्रक्स कंट्रोलर डिसी जी जी आई की मंजूरी कोवैक्सिन के तमाम पहलूँ को परखने के बाद ही दी गई थी अभी पिछले हपते कोवैक्सिन का फाइनल डेटा आ गया है तीसरे चरण में कोरोना के खिलाप इसकी संपून प्रभाव शीलता 77.8 प्रतिशत आ की गई है भारत में कोरोना की दूसरी लहर के लिए जिम्मेदार डेल्टा वेरियंट पर कोवैक्सिन 65.2 प्रतिशत प्रभ प्रतिशत प्रटिशन इस सेवेंटी आट्उस और सिवियर डिसीस है गंभीर बिमारी से प्रतेक्शन मिलता है 93%. 93 प्रदिशत protection हमें मिलता है और इस vaccine का protection मिलने के लिए दो डोस की जरूरत है और दो डोस लेने से बहुत अच्छा protection मिलता है ये vaccine से अब अगर co-vaccine को WHO की हरी जंडी मिलती है तो ये ना सिर्फ भारत के लिए बलकि co-vaccine को इजासत देने वाले इरान, नेपाल, मेक्सिको, गोएना, परागवे, मौरिशस और फिलिपीन जैसे देशों को भी सौगात मिलेगी भारत में बने कोवी शील्ड को ना नुकुर के बादी सही लेकिन योरोप के अधिकतर देशों ने ट्रेवल का green signal दे रिया है अगर WHO कोवैक्सिन को अप्रूवल देता है तो कोवैक्सिन के लिए भी green passport हासिल करना आसान होगा अभी तक भारत बायाटेक के कोवैक्सिन को emergency use authorization दबली ओचो के तरफ से नहीं मिली है इस वज़े से इस वैक्सिन का एक perception बना हुआ है कि ये worldwide accepted नहीं है जो travel करना चाते हैं बार जो सफर करना चाते हैं देश के बार उनको भी problem आ रहे है क्योंकि उन लोगों ने कोवैक्सिन लगाई है लेकिन इस बयान से ये देखा जा सकता है कि शायद World Health Organization ने इसकी data को अच्छी तरीके से accept कर लिया है और जल्दी इससे emergency use authorization दे दिया जाएगा स्रीहा मुर्दानी आज तक